Hello learner, my name is Ruchi Gupta. Welcome to my channel Ruchi Ecoclasses. इस वीडियो में हम जो है कि UGC net के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन को करेंगे। तो स्टार्ट करते हैं क्वेश्चन नंबर 1 से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, which one of the following is not the objective of monetary policy in India. First है to accelerate economic development, to achieve price stability, to regulate foreign trade, to stabilize exchange rate. ठीक, तो हमारा जो मॉनेटरी पॉलिसी है उसके ऑब्जेक्टिव में हमारा आता है, हमारा ऑब्जेक्टिव आता है टू स्टेबलाइज एक्सचेंज रेट। ये भी हमारा मॉनेटरी पॉलिसी का एक इम्पॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है। दूसरा है हमारा टू अचीव प्राइस स्टेबिलिटी, या हम कह सकते हैं कि इन्फ्लेशन को कंट्रोल करना, ये भी एक इम्पॉर्टेंट है। टू रेगुलेट फॉरेन ट्रेड, यानी एक्सपोर्ट इंपोर्ट से रिलेटेड चीज़ों को रेगुलेट करना और इन सारी चीज़ों का भी उस एक इम्पॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है। लेकिन जो है हमारा एक और इम्पॉर्टेंट ऑब्जेक्टिव है कि टू इंक्रीज इकोनॉमिक ग्रोथ। और इकोनॉमिक ग्रोथ इकोनॉमिक डेवलपमेंट में अंतर होता है। इकोनॉमिक ग्रोथ का मतलब होता है कि इंक्रीज इन रियल इनकम, या बोल सकते हैं रियल जीडीपी। और इकोनॉमिक ग्रोथ का मतलब होता है कि इकोनॉमिक डेवलपमेंट का मतलब होता है वेलफेयर से रिलेटेड होता है कि उसमें हम जो है हेल्थ, एजुकेशन, सारे सिस्टम को किस तरह से रिलेट, किस तरह से हम जो है कि डेवलप करते हैं। तो अगर तो इकोनॉमिक ग्रोथ हम एक एज अ पार्ट होता है, economic development as a whole होता है। ठीक, तो हम इसके बारे में पढ़ लेते हैं। नेक्स्ट हमारा, तो यहाँ पे जो ऑप्शन दिया हुआ है ये ऑप्शन हमारा गलत है। हमारा आंसर आ जाएगा ये to accelerate economic growth, economic development, ये हमारा आंसर हो जाएगा। ठीक, नेक्स्ट चलते हैं। ये हमारा है जो मॉनेटरी पॉलिसी के चार इंपॉर्टेंट जो है कि ऑब्जेक्टिव है, exchange the rate stability, price stability, increasing employment growth, assisting for rapid economic growth. ठीक, मैं आपको स्लाइड दिखा दे रही हूँ, आप पढ़ लीजिएगा। Price stability, full employment, assisting for rapid economic growth. और ये वाली स्लाइड जो है इकोनॉमिक ग्रोथ और इकोनॉमिक डेवलपमेंट में डिफरेंस को बताती है। Economic growth means an increase in real national income and national output, और economic developments are an improvement in the quality of life and living standard. ठीक, measure of literacy, life expectancy and health care.
तो चलते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन पे। A progressive income tax implies that the amount of tax falls with a rise in income, the rate of tax rises with a rise in income, both A and B, the rate of tax decreases with rise in income। ठीक, तो हमारा जो है प्रोग्रेसिव इनकम टैक्स अप्लाई होता है कि हमारा जब टैक्स इनकम इंक्रीज होता है तो उसके साथ हमारा टैक्स भी इंक्रीज करना चाहिए। ये हमारा प्रोग्रेसिव इनकम टैक्स होता है और इंडिया में हम प्रोग्रेसिव इनकम टैक्स की पॉलिसी को ही अपनाते हैं। ठीक, तो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। The incidence of sales tax is on the seller when the demand curve. तो जब हमारा डिमांड कर्व परफेक्टली इलास्टिक होता है और यहाँ पे प्राइस स्टेबल होता है, तो जब हमारा गवर्नमेंट टैक्स इम्पोज करती है तो ये परफेक्टली इलास्टिक डिमांड कर्व होने की वजह से हम प्राइस को ऊपर नीचे नहीं कर सकते। तो जो है कि हमारा जो टोटल बर्डन होता है वो हमारा सेलर को यानी कि प्रोड्यूसर को ही शेयर करना पड़ता है, क्योंकि हमारा डिमांड जो है परफेक्टली इलास्टिक होता है। ठीक, ये मैंने अपने स्टार्टिंग के वीडियो में इंसिडेंस ऑफ टैक्सेशन में कराया है। अगर आपको डिटेल में जानना है तो आप वहां पे जा कर के देख सकते हैं, मैं वीडियो का लिंक दे दूंगी डिस्क्रिप्शन में। Which one of the following is not correctly matches in case of India? Revenue expenditure, revenue expenditure, revenue receipt plus revenue deficit, primary deficit, revenue deficit and interest payment. ठीक, टोटल रिसिप्ट का दिया हुआ है तो टोटल रिसिप्ट में होता है ये revenue receipt plus capital receipt, और <clears throat> revenue receipt में जो है टैक्स रेवेन्यू और नॉन टैक्स रेवेन्यू को इंक्लूड करते हैं। जो रेवेन्यू एक्सपेंडिचर होता है वो रेवेन्यू रिसिप्ट और प्लस रेवेन्यू डेफिसिट का नहीं होता है, बल्कि हम ये बोल सकते हैं रेवेन्यू डेफिसिट जो होता है वो revenue expenditure minus revenue receipt होता है, क्योंकि हमारा जब इनकम से ज़्यादा एक्सपेंडिचर होता है तो हमारा वो डेफिसिट होता है। तो ये वाला हमारा परफेक्टली मैच नहीं है, तो हम यहाँ पे बोल सकते हैं कि हमारा आंसर ए जो है कि परफेक्टली मैच नहीं है। तो नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। हाँ, match list one with list second. ठीक, तो हमें मैच the following करना है। आरबीआई है 1935 ईयर ऑफ इस्टेब्लिशमेंट, तो यहाँ की आरबीआई जो है रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया, उसका इस्टेब्लिशमेंट 1935 में हुआ था। नाबार्ड जो है कि National Agricultural Bank and Rural Development 1982 में। प्लानिंग कमीशन हमारा 15 मार्च 1950 में हुआ था। एफसीआई जो है फाइनेंस कॉरपोरेशन insurance, शायद इसका कंफर्म मुझे फुल फॉर्म नहीं पता है, ये 1964 में ही आया था, तो आंसर हमारा 1 ही होगा। और ये भी है हमारा मैच the following, तो हमारा जो है कि लिस्ट 1 है और फिर उनके जो बुक्स हैं वो है। तो JM Keynes है, डेविड रिकार्डो है, एडम स्मिथ है, मिसेज जॉन रॉबिन्सन है। तो वेल्थ ऑफ नेशन, तो ये हमारा जो एडम स्मिथ ने दिया है, तो हम सी का 4 लगा देते हैं, तो यहाँ पे है। बाकी हम एलिमिनेशन मेथड से भी यूज कर सकते हैं कि एक का आंसर हमें पता है और हम ऑप्शन में चेक करें तो नहीं तो बाकी सबको आप बाकी सारे ऑप्शन जिसमें नहीं है उसको एलिमिनेट कर दें। फिर भी मैं आपको बताती हूँ, डेविड रिकार्डो का है प्रिंसिपल ऑफ पॉलिटिकल इकोनॉमी, और जॉन रॉबिन्सन का है हमारा economics of imperfect competition, JM Keynes का है general theory of employment, interest and money. Next चलते हैं for a symmetric distribution skewness. ठीक, तो बीटा 1 की वैल्यू जो होती है 0 होती है। सिमेट्रिक डिस्ट्रीब्यूशन का मतलब होता है ये हमारा जो शेप होगा वो बेल शेप होगा, और यहाँ पे हमारा जो है मीन, मीडियन और मोड तीनों इक्वल होते हैं। ठीक, तो यहाँ पे हम बोल सकते हैं कि 0 स्क्यूनेस होता है, यहाँ पे मीन मीडियन मोड इक्वल होते हैं, और बीटा 1 जो है वो होता है मेजर ऑफ स्क्यूनेस, वो बीटा 1 दिखाता है। और जो है कि अगर बाउले का पूछा होता है, बाउले का जो होता है तो वो हमारा जो है 3 to -3 को दिखाता है, और ये कुटोसिस का है, सॉरी। तो ये जो है कि हमारा mean median mode equals to होता है, और अगर हमारा मीन मीडियन मोड इक्वल नहीं होता है तो इसका मतलब क्या होता है, तो मैं आपको बताती हूँ। ये हाँ, मीन मीडियन मोड इक्वल नहीं होता है तो हमारा जो ये ऐसे, ये ऐसे, जब हमारा या तो mean is greater than mode is greater than median होता है, median is greater than mode होता है, तो ये पॉजिटिव स्क्यूनेस होता है, तब ये इस साइड चला जाएगा। और ये निगेटिवली स्क्यूड तब होता है जब हमारा मीन छोटा होता है मीडियन से और मीडियन छोटा होता है मोड से। ठीक, ये ऐसे, तो ये हमारा जो है निगेटिवली स्क्यू हो जाएगा जब हमारा मीन छोटा होता है मीडियन से और मीडियन छोटा होता है मोड से, और पॉजिटिवली जब mean is greater than median is greater than mode. और सिमेट्रिकल डिस्ट्रीब्यूशन के लिए हमारा 0 होता है स्क्यूनेस। नेक्स्ट क्वेश्चन भी हमारा मैच the following है, रेंज है, कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन है, वेरिएंस है, इंटर क्वार्टाइल रेंज है। तो रेंज हमारा जो है यूज लिमिटेड इंफॉर्मेशन होता है, तो ए का दूसरा हम देख लेते हैं, आंसर आ जाएगा हमारा option C।
ठीक। वेरिएंस हमारा जो होता है स्क्वायर ऑफ SD होता है, स्टैंडर्ड डेविएशन। इंटर जो है कि हमारा जो फिर आ जाएगा हमारा सी वेरिएंस हो गया। तीसरा हमारा जो है कि कोफिशिएंट ऑफ वेरिएशन ये हो जाएगा रिलेटिव मेजर ऑफ डिस्पर्सन, और ये चौथा हो जाएगा। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आंसर हमारा सी है। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। Under which article of the Constitution of India is the Finance Commission is appointed by President of India? तो ये आर्टिकल 280 होता है, ठीक। और आर्टिकल 275 ये भी इम्पोर्टेंट है, इसके अंदर जो है हमारा जो है कि स्टेट और सेंटर के बीच जो हमारा जो इनकम डिस्ट्रीब्यूशन होता है वो हमारा आर्टिकल 275 के अंदर होता है, अकॉर्डिंग टू हमारा बाय the finance commission, ठीक। नेक्स्ट क्वेश्चन चलते हैं। Type 1 error is defined as. तो जब हमारा दो टाइप का एरर होता है, टाइप 1 एरर और टाइप 2 एरर, तो जब हम रिजेक्ट नल हाइपोथेसिस करते हैं when it is true तो ये टाइप 1 एरर होता है, और जब टाइप 2 एरर जब हम accept the null hypothesis when it is false. और जो हमारा सबसे डेंजरस होता है वो टाइप 2 एरर होता है, क्योंकि जब चीज़ गलत होता है, अगर सोच लीजिए अगर हमने कोई मेडिकल जैसे वैक्सीन बनाया और वैक्सीन हमारी गलत है और हमने उसको अप्रूवल दे दिया तो कितने लोगों की जान जा सकती है। तो ये टाइप 2 एरर ज़्यादा डेंजरस होता है। Factor reversal test is satisfied by, तो फैक्टर टेस्ट होते हैं जो टाइम रिवर्सल टेस्ट होता है और फैक्टर रिवर्सल टेस्ट होता है। टाइम रिवर्सल टेस्ट का होता है P01 into P10 equals to 1 होता है, और जो है फैक्टर रिवर्सल का होता है P01 into Q01 equals to P0 Q0 upon P1 Q1, यहाँ पे समेशन हो जाएगा, ठीक। तो ये होता है हमारा टेस्ट का फार्मूला, फैक्टर और टाइम। तो जो टाइम रिवर्सल टेस्ट होता है उसमें हमारा जो है कि लेस्पियरे, पास्चे और लेस, तो जो टाइम रिवर्सल टेस्ट होता है उसको जो है सेटिस्फाइड हमारा लेस्पियरे, पास्चे और मार्शल एजवर्थ दोनों करते हैं। लेकिन फैक्टर रिवर्सल टेस्ट होता है उसको केवल हमारा फीसर इंडेक्स ही सेटिस्फाइड करता है, ठीक। और फीसर इंडेक्स हमारा जो है आइडियल इंडेक्स होता है। दूसरा वो जो है ज्योमेट्रिक मीन ऑफ लेस्पियरे और पास्चे होता है, ठीक। और हमारा जो अरिथमेटिक मीन ऑफ लेस्पियरे और पास्चे होता है वो हमारा मार्शल एजवर्थ होता है, ठीक। तो हमारा यहाँ पे फैक्टर रिवर्सल टेस्ट ही सेटिस्फाइड है बाई फिशर इंडेक्स हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन स्टार्ट करते हैं। The sum of the square of deviation of the given set of observation is minimum when taken from the mean. जब हम किसी का मतलब ये 2 3 4 5 है, इसका हम निकालते हैं तो कितना आएगा, तो हम इसको करके देखते हैं, अगर हम इसको सॉल्व करके देखते हैं कि ये कैसे हमारा जो है मीन से ज़ीरो होगा। तो जैसे देखिए यहाँ पे 2 3 4 5, ये हमारा जो है कि हमारा ऑब्जर्वेशन है, नंबर ऑफ ऑब्जर्वेशन हमारा हो गया 4। इसको हम टोटल करेंगे तो 5 4 9 3 12 2 14 डिवाइडेड बाई 4 करेंगे तो आएगा हमारा 3.5। ठीक, अब हम इसको जो है नंबर में लिख लेते हैं, फिर इसको जो है हम जो है डेविएशन लेंगे। ठीक, तो हाँ, तो था 2 3 4 5 आया इसका 3.5 ना, एक्चुअल से ही हम करते हैं तो 3.5 आया, तो a equals to 3.5 ले लेंगे, तो 3.5 में -1.5 minus 0.5 plus 0.5 plus 1.5, तो इसको इक्वल करेंगे तो 0, ये प्लस ये इस माइनस से कट जाएगा, ये इससे, तो ये 0 आएगा। यही हमारा बोला है, the sum of the square of deviation of the given set of observation is minimum when taken from mean. ठीक, तो ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था, ये हमारा लास्ट क्वेश्चन था। अगर आपको वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन को जो है प्रेस कर दीजिएगा, और जिससे आपको आने वाले वीडियो की नोटिफिकेशन जल्दी से जल्दी मिल जाए। और अगर आपको कोई किसी क्वेश्चन पे डाउट हो तो आप उसे कमेंट सेक्शन में लिख दीजिएगा, मैं आपके डाउट को क्लियर कर दूंगी। और ज़्यादा से ज़्यादा वीडियो को शेयर कीजिए। Thank you so much.